Hello friends, मैं Mansi Maurya and now you are watching M dot M education YouTube channel. तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, हम कौन सा चैप्टर पढ़ पढ़ रहे हैं, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का chapter second, alcohol, phenols and ethers. तो यार अगर जैसा कि आप यहाँ पे सेकंड पार्ट देख रहे हैं, इट मीन्स हम फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। तो यार अगर आपने फर्स्ट पार्ट नहीं देख रखा है तो प्लीज़ जाके फर्स्ट पार्ट देखिए, और Alcohol, Phenols एंड Ethers के बाकी के सारे वीडियोस देखने के लिए पार्ट सेकंड के बाद जो वीडियो आएंगे उन्हें देखने के लिए अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो ठीक है, देखते हैं। मैं आपको बता दूं, लास्ट के वीडियो में हमने क्लासिफिकेशन पढ़ लिया Alcohol, Phenol एंड Ethers, तीनों का क्लासिफिकेशन हम पढ़ चुके हैं पार्ट फर्स्ट में। तो यार अगर आपने नहीं देख रखे हैं तो मैं एक बार फिर से बोल रही हूँ, तो प्लीज़ यार आप जाके देखिए। और आज हम कौन सा पार्ट पढ़ रहे हैं, सेकेंड पार्ट। तो सेकेंड पार्ट में हमें क्या पढ़ना है देखते हैं। सेकेंड पार्ट में हमें पढ़ना है Nomenclature. क्या पढ़ना है हमें, Nomenclature पढ़ना है। ओके, हम क्या देखते हैं, देखिए हम जो है Alcohol, Phenols एंड ईथर, क्या Alcohols, Phenols एंड ईथर, ये तीनों ये तीनों जो है हम क्लासिफिकेशन साथ साथ पढ़े हैं, Nomenclature हम साथ साथ पढ़ेंगे। बट हाँ, केमिकल प्रॉपर्टीज़ और फिजिकल प्रॉपर्टीज़, केमिकल रिएक्शंस, ये सारी चीज़ें हम अलग अलग पढ़ेंगे। ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल हम Alcohol एंड Phenol साथ साथ में पढ़ लेंगे, फिर उसके बाद हम क्या पढ़ेंगे, ईथर पढ़ेंगे। ओके, तो ठीक है, आप हमारे साथ बने रहिए, कैसे क्या होता है आगे वो सब आपको पता चलता जाएगा। ओके, तो अभी हम क्या पढ़ते हैं, Nomenclature. तो Nomenclature में हम फर्स्ट ऑफ ऑल क्या पढ़ते हैं, common and IUPAC name of some alcohol. Okay, तो यार Alcohol, Alcohol आपको पता है क्या है, आपको पता होगा, लास्ट वीडियो में भी हमने बातें की थी कि Alcohol किसे कहते हैं, Phenol किसे कहते हैं, ईथर किसे कहते हैं। अगर लास्ट वीडियो आप हमारे साथ पढ़े होंगे तो पक्का आपको पता होगा, अदरवाइज यहाँ पे मैं बता रही हूँ, हाँ वो वीडियो देखना भी ज़रूरी है क्योंकि वहाँ पे हमने क्लासिफिकेशन और ऐसी ही ढेर सारी चीज़ें, इंपॉर्टेंट बातें की हैं। ओके, तो यहाँ पे देखिए हम क्या पढ़ते हैं, Alcohol. तो Alcohol आपको पता है क्या है, मैं कलर चेंज कर लूँ फर्स्ट ऑफ ऑल। तो हाँ, तो देखिए Alcohol किसे बोलते हैं, सबसे पहले आपके पास क्या होना चाहिए, एक एल्किल ग्रुप होना चाहिए, उसमें क्या ऐड हो, एक Alcohol ओ ओ एच, बस इतना सा है इसमें। और यहाँ पे आप इसका कॉमन नेम भी देख पा रहे होंगे, क्या है, एक एल्काइल ग्रुप है, उसमें क्या ऐड है, ओ एच ऐड है। तो इसका कॉमन नेम बहुत ही सिंपल सा तो है, एल्काइल Alcohol, या फिर कुछ और है यहाँ पे जो ऐसा कुछ कि ना समझ में आ रहा हो, ध्यान रखिएगा ये कॉमन नेम है, अभी आईयूपैक नेम हम लिखे नहीं हैं। ओके, ध्यान रखिएगा कॉमन नेम ये है। ओके, और वहीं पे अगर हम इसके आईयूपैक नेम की बात कर लें तो क्या होगा, आईयूपैक नेम हाँ, आईयूपैक नेम तो कुछ नहीं। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको एक फॉर्मूला, एक रूल बता दूं। रूल यहाँ पे तो देखिए इसका आईयूपैक नेम क्या होगा, आईयूपैक नेम होगा इसका एल्केनॉल। क्या? एल्केनॉल। कुछ समझ में आ रहा है? लास्ट चैप्टर में भी हमने Nomenclature किया था, तो वहाँ से लास्ट चैप्टर की बात कर रहे हैं, ना कि लास्ट वीडियो के, ध्यान रखिएगा। Halo alkane and halo arene आया याद? Halo alkane and halo arene में भी हमने Nomenclature पढ़ा था, तो वहाँ से होप है आपको कुछ बातें याद आ रही होंगी। और यार अगर आपने लास्ट चैप्टर नहीं देख रखा है halo alkane and halo arenes, तो उसे भी जाकर देखें। तो देखिए यहाँ पे जैसा कि मैं आपसे कुछ रूल की बात कर रही थी, तो रूल देखें, क्या रूल देखना है, रूल। तो देखिए गलती से हो गया। तो देखिए रूल, रूल में आपको क्या देखना है, देखिए अगर जैसे कि ये आपकी कोई चेन है, एल्किल चेन है, उसमें क्या ऐड है, एक ओ एच ऐड है, तो यहाँ पे साइड चेन भी होती है, कभी-कभी आपको देखने के लिए मिलती है। यहाँ पे कोई एल्किल ऐड है, वहाँ से क्या साइड चेन भी निकलती है, ऐसे यहाँ पे एक आर और ऐड होता है, एक एल्किल ग्रुप। तो देखिए हमें इस रूल में जब आप Nomenclature करेंगे तो इसका रूल क्या है, तो देखिए आप सबसे पहले Nomenclature में, Nomenclature में सबसे पहले आप मेंशन क्या करोगे, name of the side chain. आप इसे लिख लीजिए। तो यार जैसा कि मैं आपको हमेशा बोलती हूँ, आप मेरे साथ जब भी पढ़ने बैठिए कॉपी पेन लेके बैठिए, सारी बातें नोट डाउन करिए। तो उम्मीद करती हूँ आप ऐसा ही कर रहे होंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको मेंशन क्या करना है Nomenclature में, name of the side chain, name of the side chain. उसके बाद क्या करना है, word root, word root, root नहीं रूट, वर्ड रूट। अभी देखिए बहुत ज़्यादा मगजमारी मत करिए, जितना मैं बताती जा रही हूँ सिर्फ उतने पे ध्यान दीजिए। और उसके बाद क्या लगाते हैं आप, अगर सिंगल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड, देखिए आपको पता है सिंगल बॉन्ड है तो एन लगाते हैं, डबल बॉन्ड है तो इन लगाते हैं, एंड ट्रिपल बॉन्ड है तो क्या लगाते हैं, आइन लगाते हैं। तो यहाँ पे अगर आपको सिंगल बॉन्ड देखने के लिए मिल रहा है तो आप एन लगाते हैं ना, एन। तो यहाँ पे क्या करना है आपको, एन तो लगाना है बट ये ई नहीं लगाना है लास्ट में। प्लस आपको क्या कर देना है, ऑल लगा देना, ऑल, ऑल। ये ऑल ही जो यहाँ पे आप ओ एल ऑल लगाएंगे ना, ये, ये, ये मेंशन करेगा कि ये क्या है, Alcohol है। तो देखिए अभी हम एक एग्जांपल लेके देखते हैं, यहाँ पे एक अच्छा सा एग्जांपल देखें। तो देखिए सपोज एक एल्किल ग्रुप है आपके पास, साथ में क्या लगा है, एक OH लगा है। ओके, तो यहाँ पे जैसा कि यहाँ पे बोला गया है, फर्स्ट ऑफ ऑल हमें क्या मेंशन करना है यहाँ पे, name of the side chain. तो यार यहाँ पे कोई साइड चेन है ही नहीं, तो आप मेंशन क्या करोगे, है ही नहीं, तो आपको क्या लिखना है, word root. Word root meth है, यहाँ पे मेथ एथ प्रोप ब्यूट करते हैं ना आप, तो यहाँ पे सिर्फ मेथ ही है, है ना, मेथ है, तो आपने क्या लिख दिया, वर्ड रूट लिख दिया, मेथ लिख दिया। फिर उसके बाद आपको क्या लगाना है, एन लगाना है, ध्यान रखिएगा एन लगाना है, लेकिन यहाँ पे ई नहीं लगाना है, ध्यान रखिएगा ई नहीं लगाना है। इतना आपने किया, एन तक कर दिया आपने। फिर उसके बाद आपको क्या दिख रहा है, ओ एच, लास्ट में क्या करना है, ऑन लगा देना है, बस बात खत्म। ये हो गया आपका आयुपैक नेम, यही है आयुपैक नेम। Nomenclature में और कुछ नहीं है, बस ये रूल याद रखिएगा। इस रूल के अकॉर्डिंग अगर आप चलेंगे तो यार मैं आपको बता रही हूँ हंड्रेड परसेंट गारंटी कि आपका आयुपैक नेम कभी भी गलत नहीं होगा। ओके, कभी भी गलत नहीं होगा, ध्यान रखिएगा। अच्छा, आयुपैक नेम तो हो गया, अगर हम इसके कॉमन नेम की बात करें तो यार वो भी तो सिंपल है, उसमें कौन सी बहुत बड़ी बात बोली जा रही है। तो जैसे यहाँ पे एल्किल लिखा गया है, यहाँ पे आप देख रहे हैं एल्किल लिखा गया है, एल्काइल Alcohol, वैसे ही यहाँ पे सिंपली आपको क्या करना है, मिथ है यहाँ पे, तो आप क्या कर दोगे, मिथाइल Alcohol, मिथाइल लिख दो, फिर उसके बाद Alcohol, सीधे यहाँ पे Alcohol लिख देना है, बस इतनी सी बात है, इसमें कोई बहुत बड़ी बात बोली गई है नहीं। बस यार क्या करना, आप ये जो रूल यहाँ पे लिखा गया है रूल, इसे जो है आप अपनी नोटबुक में नोट डाल के अच्छे से लिख लीजिए। इसे अगर आप इसके अकॉर्डिंग चलोगे, मैं फिर से बोलूँ, अगर आप इसके अकॉर्डिंग चल रहे हो तो आपका आयुपैक नेम नहीं गलत होगा। और halo alkane and halo arene में भी ऐसे ही रूल मैंने बताए, और अगर आपने नहीं देख रखा है तो जाके एक बार देखिए। ओके, तो फिर आगे चलते हैं, आगे हम और अच्छे अच्छे एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है, देखते हैं। थोड़ा सा इसे हम और बड़ा करते हैं, C H two, sorry C H three C H two O H. अब अगर वहीं पे इसका आयुपैक नेम पूछा जाए तो, तो सिंपल है, कुछ नहीं है इसमें। जैसे अभी तक आपने मेथ किया था वैसे ही क्या करना है आपको पता है, सबसे पहले क्या लिखना है, सबसे पहले क्या मेंशन करना था, name of the side chain. अब यार यहाँ पे साइड चेन तो कोई है नहीं, तो वर्ड रूट करना है आपको, वर्ड रूट मेंशन करना है। वर्ड रूट में क्या है, मेथ है, एथ है, है ना। देखिए आप जो है आप नंबरिंग कहाँ से स्टार्ट करोगे, जैसे मैंने मेथ मेथ जैसे मैंने इस वाले जहाँ मैंने फर्स्ट नंबर लिखा, मैंने इसे क्या बोला, मेथ बोला, और इसे क्या बोला, एथ बोला। हम यहाँ पे फर्स्ट नंबर डाल के इसे मेथ बोल सकते थे, यहाँ पे सेकंड नंबर डाल के इसे एथ बोल सकते थे, बट मैंने ऐसा नहीं किया। क्यों? बिकॉज ऑफ, ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि जहाँ पे फंक्शनल ग्रुप ऐड हो, यहाँ पे ये ओ एच ऐड है ना, जहाँ पे कोई फंक्शनल ग्रुप या फिर कोई हेलाइड ऐड हो, काउंटिंग हमेशा उधर से ही करते हैं। फिर से सुन लीजिए, जहाँ पे कोई फंक्शनल ग्रुप ऐड हो, काउंटिंग हम उधर से ही कोशिश करते हैं कि वो सबसे कम नंबर पे आए। तो देखिए यहाँ पे first number, second number, okay, आ रहा है समझ में? तो देखिए यहाँ पे क्या है, मेथ है, एथ है। तो आपने, तो अब आप फिर से वापस आ जाइए, आपके पास अब क्या नहीं है, कोई साइड चेन नहीं है, साइड चेन नहीं लिखना है, वर्ड रूट आपका क्या है, एथ है। तो आपने क्या लिख दिया, एथ लिख दिया, यहाँ पे लिख लीजिए एथ। फिर उसके बाद आपको क्या याद है, आपको क्या लगाना था, वर्ड रूट के बाद एन लगाना था। तो आपने एन तो लगाया, बट उसमें क्या नहीं लगाना था, ई नहीं लगाना था लास्ट में। यहाँ पे एन में ई होता है ना, तो ई नहीं लगाना था आपको। इसी ई के प्लेस पे आपने क्या लगा दिया, एथेनॉल, हो गया एथेनॉल, ओके। अब अगर यहीं पे इसका कॉमन नेम की बात की जाए, देखिए कॉमन नेम भी यार इम्पॉर्टेंट होता है, क्योंकि क्या होता है कभी-कभी जब आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है तो कॉमन नेम दे दिया जाता है, एथाइल Alcohol, प्रोपाइल Alcohol, ऐसे ऐसे, तो आइसोप्रोपाइल Alcohol, तो ऐसे ऐसे जब नाम दिए जाएंगे तो आप वहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाएंगे। तो आपको पता होना चाहिए, जब आपको नाम ही नहीं पता है, बहुत का क्वेश्चन आपको आता रहे। अब सपोज यहाँ पे दिया गया है एथाइल Alcohol, ऐसे दिया गया एथाइल Alcohol, एथाइल Alcohol ऐसे दिया गया। अब आपको यही नहीं पता है एथाइल Alcohol है क्या, तो बहुत का क्वेश्चन आपको पूरा आता रहे, बेकार है। कॉमन नेम होते हैं ना, उसे भी ध्यान रखिए, कॉमन नेम भी, ओके। यहाँ पे चलिए आईयूपैक नेम तो आपको पता चल गया, ये है आईयूपैक नेम, ओके। अगर वहीं पे कॉमन नेम की बात की जाए तब क्या लिखेंगे आप, तो ये भी सिंपल है कॉमन नेम। देखिए यहाँ पे क्या है, सिंपली जैसे आपने एल्काइल Alcohol किया था तो आपके पास वर्ड रूट क्या है, मेथ एथ, तो एथाइल Alcohol हो जाएगा, बस बात खत्म। यहाँ पे होप है इतनी, यहाँ पे होप है इतनी बातें समझ में आई होंगी। और सपोज, सपोज यहाँ पे कुछ ऐसा कर दिया जाए, इसकी बैलेंसी सी एच थ्री, तो ये क्या हो जाएगा, तीन कार्बन है, ध्यान रखिएगा तीन कार्बन है। फिर से आपको वही करना है, ओ एच जो है ऐसे कार्बन पे आना चाहिए जो काउंटिंग में सबसे कम हो। तो ये first number, second number and ये थर्ड नंबर, तो क्या हो गया, ये प्रोपेन हो गया, प्रोपेन, प्रोपेन। तो आपको यहाँ पे क्या है, प्रोपेन लिखेंगे नहीं ना, तो यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, प्रोपेन ऑल, प्रोपेनॉल हो गया। क्या हो गया ये, प्रोपेनॉल। या फिर आप चाहें तो ऐसा भी कर सकते हैं, प्रोपेन प्रोपेन वन ऑल। अब आप पूछिए यहाँ पे वन मैंने क्यों लगाया, क्योंकि ये जो फर्स्ट वाला कार्बन है ना, इससे क्या ऐड है, ओ एच ऐड है। अब इससे जो है आपको ये पता चल गया कि फर्स्ट वाले कार्बन से ही ओ एच ऐड है। ओके, सपोज अब यहाँ पे तो यहाँ पे देखिए मैंने स्टार्टिंग में क्या लिख दिया था, डायरेक्ट प्रोपेनॉल लिख दिया था। ओके, सॉरी, स्टार्टिंग में मैंने ऐसे करके प्रोपेनॉल लिख दिया था, है ना, मैंने वन नहीं दिखाया था। तो यहाँ पे अगर डायरेक्ट प्रोपेनॉल लिखा गया है तो आपको समझ जाना चाहिए कि फर्स्ट नंबर वाले कार्बन से ही ओ एच ऐड है। बट अगर यहाँ पे अगर ऐसा कुछ आपको देखने के लिए मिले, मैं कलर थोड़ा चेंज कर लूँ, यहाँ पे अगर सपोज आपको कुछ ऐसा देखने के लिए मिले C H three C H O H, तब यहाँ पे भी आपको प्रोपेन देखने के लिए मिल रहा है, लेकिन ओ एच जो है कौन से कार्बन से ऐड है, फर्स्ट या सेकंड? चाहे जिधर से आप काउंटिंग करके देखेंगे हर जगह से आपको सेकंड नंबर वाले कार्बन से ही ओ एच ऐड मिलेगा। तो आप क्या करोगे, प्रोपेन टू ऑल, है ना, यहाँ पे जैसे आपने किया था propane one ol, propane two ol, बस बात खत्म। यहाँ पे इसका आईयूपैक नेम ये है। तो चलिए हम इसे जो है थोड़ा सा और अच्छा बनाते हैं, इस क्वेश्चन को थोड़ा सा और टिपिकल बनाते हैं। सपोज आपके पास है कोई क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ पे ये कार्बन है, सी एच थ्री मैंने यहाँ पे ऐड किया एक, सॉरी, अब बताइए इसका आईयूपैक नेम क्या होगा, कुछ समझ में आ रहा है आपको? जैसे यहाँ पे ये था, यहाँ से देखिए इसी, इसी में मैंने एक एल्किल ग्रुप और बढ़ा दिया, तो अब इसका आईयूपैक नेम बताइए क्या होगा। यहाँ पे भी कुछ नहीं है, ध्यान से देखिए, देखिए यहाँ पे क्या है, Alcohol कहाँ पे ऐड है, सेकंड नंबर पे। तो देखिए दूसरे नंबर पे ही सेकंड वाले carbon, first second and third, यहाँ से भी काउंटिंग कर लिया आपकी संतुष्टि के लिए, थर्ड। हर तरफ से दूसरे नंबर वाले कार्बन पे ही क्या आ रहा है, दूसरे नंबर वा-, दूसरे नंबर वाले कार्बन पे ही ओ एच आ रहा है और साइड चेन भी आपको देखने के लिए मिल रही है। तो देखिए मैंने आपसे क्या बोला था, फर्स्ट ऑफ ऑल रूल जरा देखिए जहाँ पे आपने रूल लिख रखा है। अभी स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि Nomenclature का कुछ रूल है, तो वहाँ पे आपने क्या लिखा था, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको मेंशन करना है side chain, name of the side chain. तो यहाँ पे क्या साइड चेन में क्या ऐड है, दूसरे नंबर पे एक मेथिल ऐड है, टू मेथिल प्रोपेनॉल, दूसरे नंबर पे ही OH भी ऐड है, इसीलिए हम उसे मेंशन नहीं कर रहे हैं। ओके, तो आप लिख लीजिए टू मेथिल प्रोपेनॉल। यहाँ पे हो गया इतना। सोचिए यहाँ पे जो है सिर्फ और सिर्फ इतना किया गया है कि सी एच थ्री यहाँ पे ऐड कर दिया गया और इसका नाम क्या से क्या हो गया है। यहाँ पे प्रोपेन टू ऑल था, यहाँ पे टू मेथिल प्रोपेन प्रोपेनॉल हो गया है। ध्यान दीजिए क्या से क्या हो गया है। तो यार केमिस्ट्री कभी रट्टा मार के मत पढ़िएगा। वैसे अगर आप मेरे साथ पढ़ने बैठे हैं तो ऑब्वियसली आपको कभी रट्टा मारने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। ओके, आपको रट्टाफिकेशन पे जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, बस आप हमारे साथ बने रहिए। ओके, तो देखिए हम और भी कुछ एग्जाम्पल लेते हैं। ओके, हम कुछ और भी एग्जाम्पल लेते हैं अभी। तो देखिए सपोज आपके पास है, ओके, तो जैसा कि आप हमेशा से करते आए हैं, काउंटिंग कहाँ से करते हैं, एल्किल चेन की काउंटिंग कहाँ से स्टार्ट करते हैं, इधर से स्टार्ट करेंगे, वन इसे करेंगे, टू इसे, थ्री से, नहीं ना, कहाँ से करेंगे, इधर से करेंगे, ओ एच इधर से नज़दीक है, one two three four, meth eth prop but. तो आपको क्या करना है, साइड चेन कुछ दिख नहीं रही है आपको, तो आपने क्या किया, ब्यूट लिखा, फिर उसके बाद क्या लगाना है आपको, एन लगाना है। तो यहाँ पे ई तो भाई हमें लगाना नहीं है, तो ई हटा के हम क्या लगा देंगे, यहाँ पे ओ एच लगाया, दैट्स वाई हम यहाँ पे क्या कर देंगे, ऑल। तो इससे क्या साबित होता है, ये है ब्यूटेनॉल। ब्यूटेनॉल से आपको क्या पता चल जाता है, देखिए अब सपोज ये चेन आपके पास नहीं है, मैं इसे हटा देती हूँ, ये चेन यहाँ पे नहीं है, तो आपको यहाँ पे क्या दिख रहा है, ब्यूट दिख रहा है। ब्यूट से आपको क्या पता चलता है, चार कार्बन की चेन है जिसमें चार कार्बन है, आपने लगा दिए सी एच टू। अब देखिए आपके पास और क्या है, ऑल लगा है। ऑल से क्या समझ में आता है, ओ एच। ऑल से आपको क्या समझ में आता है, ओ एच। तो आपने यहाँ पे क्या कर दिया, एक ओ एच ऐड कर दिया फर्स्ट नंबर पे। यहाँ पे ऐसा कुछ तो मेंशन किया नहीं गया, butane two ol, butane three ol, butane four ol, four नहीं होगा, ब्यूटेन, ब्यूटेन थ्री ऑल, ऐसा तो कुछ है नहीं। तो यहाँ पे अगर ब्यूटेनॉल लिखा गया है तो आपको समझ जाना चाहिए कि फर्स्ट वाले कार्बन से ऐड है, बस इतनी सी बात है। इसी कार्बन चेन को बैलेंस करके चाहे तो आप इसे इधर ओ एच ऐड कर सकते हैं, है ना। समझ में आ रहा है आपको, आना चाहिए समझ में। ओके, तो देखिए अगर वहीं पे इसका कॉमन नेम, कॉमन नेम की ये तो रहा आईयूपैक नेम, अगर इसके कॉमन नेम की बात कर लें तो सिंपल है, ब्यूट है, ब्यूट, ब्यूट में आपको क्या लगा देना है, आई लगा देना है, ब्यूटाइल Alcohol, बस बात खत्म।
तो यार ये है Nomenclature. अभी देखिए अगर हम इसी OH को ध्यान दीजिए, ये जो OH ऐड है, अगर हम इसे थोड़ा सा बैलेंस कर लें, देखिए इसे हम बैलेंस करते हैं इस कार्बन चेन को, और इस OH को जो यहाँ पे OH लगा था इस OH को उठा के हम यहाँ लगा दें। अब इसका आईयूपैक नेम बताइए, इसका आईयूपैक नेम, तो यहाँ पे देखिए क्या होगा, ब्यूट लिखेंगे आप, फिर उसके बाद क्या लगाएंगे, एन लगाएंगे, टू ऑल, या फिर आप ऐसा भी कर सकते हैं टू ब्यूटेनॉल। टू ब्यूटेनॉल से आपको क्या समझ में आता है, देखिए जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था ये ब्यूटेनॉल लिखा गया है तो आपने समझ लिया कि फर्स्ट वाले कार्बन से क्या ऐड है, OH ऐड है। अगर यहाँ पे ब्यूटेन टू ऑल या फिर टू ब्यूटेनॉल लिखा है तो आप क्या समझते हैं उससे, उससे आपको ये समझ में आता है कि जो ये ऑल है, OH जो है, ये ऑल जो है वो किस कार्बन से ऐड है, सेकंड नंबर वाले कार्बन से ऐड है। यार समझ में आ रहा है, इतना आ रहा है समझ में? देखिए मैंने अभी तक सिर्फ इतना बोला है कि टू ब्यूटेनॉल या फिर ब्यूटेन टू ऑल से आपको ये समझ में आता है कि जो ये ऑल ऐड है, ये जो ऑल ऐड है, ऑल, ऑल क्या है, OH के लिए आपने लगाया, OH को डिनोट करने के लिए लगाया है, है ना। OH के लिए जब आप ऑल, सॉरी, OH के लिए जब आपने ऑल लगाया है तो उसके पहले क्या लगाया, टू लगा है या फिर टू ब्यूटेनॉल लगा है। तो यार आपको समझ में आ जाना चाहिए कि ये OH कहाँ पे ऐड है, सेकंड नंबर वाले कार्बन पे ऐड है, है ना, सेकंड नंबर वाले कार्बन पे ही तो ऐड है। और यहाँ पे ऐसा तो कुछ लिखा नहीं गया है टू मिथाइल ब्यूटेनॉल। अगर मिथाइल लगा होता तो अब, तब वहाँ पे आप क्या करते, सपोज यहाँ पे मिथाइल लगा होता, अगर टू मिथाइल, तो उससे आपको ये समझ में आ जाता कि ये क्या है, टू मिथाइल अगर ऐसे लगा होता तो ये किस में आ जाता, ये साइड चेन होती है ना, साइड चेन होती है। जैसा कि आपने रूल में लिखा है सब कैसे क्या हमें मेंशन करना है उसके, उसके, उसके अकॉर्डिंग मैं बात कर रही हूँ। ओके now suppose अगर ये आपके पास ऐसे ही होता जैसे ये चेन लिखी गई है, मैं इसे अलग से लिख देती हूँ, चलिए C H three C H, ये जो ऊपर वाली चेन है मैं उसे ही लिख रही हूँ, और बस इसमें हम अंतर क्या कर देते, ये जो यहाँ पे एल्किल ग्रुप ऐड किया है आपने उसे उठा के हम यहाँ पे कर देते और इस एल्किल ग्रुप की जगह हम क्या कर, क्या कर देते, ओ एच ऐड कर देते, तब बताइए क्या होगा। हम्म, अगर हम देखिए, अच्छा यहाँ पे ये जो लिखा है, ये ये वाला जो क्वेश्चन है ना, ये वाला जो क्वेश्चन है मैंने आपके एनसीईआरटी बुक से उठाया है। ओके, तो देखिए यहाँ पे अगर हम इसके कॉमन नेम की बात करें, देखिए जैसा कि कॉमन नेम भी इंपॉर्टेंट होता है आपके एग्जाम के लिए। अगर हम इसके कॉमन नेम की बात करें तो आप बताइए ज़रा कॉमन नेम क्या होगा। इसका कॉमन नेम आपके दिमाग में आ रहा है कुछ? हाँ, मे भी आपकी बुक में लिखा हो आइसो ब्यूटाइल Alcohol, बट ऐसा नहीं होगा, इसका नाम होगा सेकेंडरी ब्यूटाइल Alcohol. ओके, क्या होगा? सेकेंडरी ब्यूटाइल Alcohol, देख लीजिएगा आप अपनी बुक में। और अगर यहाँ पे हम देखें तो यहाँ पे आपको कुछ समझ में आ रहा है, यहाँ पे इसका आईयूपैक नेम, आईयूपैक नेम तो भाई बड़ा इजी है, क्या होगा? Two methyl propane ol, two, आपको क्या मेंशन करना है? First of all side chain, side chain mention करना है। तो देखिए two methyl, two methyl propanol. अब इससे आपको क्या समझ में आ रहा है? हम काउंटिंग कहाँ से कर रहे हैं? अरे कहीं से भी करेंगे, ये जो है सेकंड नंबर पे ही आएगा, वन टू थ्री। तो हम इसे भी साथ में लेके चल लें, ओ एच है इधर, तो यहाँ पे देखिए वन टू थ्री, दूसरे नंबर पे क्या है? मिथाइल ऐड है, two methyl. First of all हम साइड चेन को मेंशन करेंगे, टू मिथाइल, जैसा कि आपके रूल में दिया गया है, टू मिथाइल। फिर उसके बाद वर्ड रूट क्या है आपकी? प्रोपेन है, तीन कार्बन की चेन है, ध्यान दीजिए तीन कार्बन की चेन है, एक साइड चेन में है। तो यहाँ पे आपने काउंटिंग की, आपने काउंटिंग किधर से स्टार्ट की? जिधर से फंक्शनल ग्रुप आपका क्या हो, फंक्शनल ग्रुप कहाँ हो, नज़दीक हो। फंक्शनल ग्रुप सबसे कम नंबर वाले कार्बन पे आना चाहिए। क्या होना चाहिए? फंक्शनल ग्रुप सबसे कम नंबर वाले कार्बन पे आना चाहिए। मैं वापस से बोल रही हूँ, इस बात को गांठ बांध लो अगर आपको Nomenclature करना है तो। ओके, तो यहाँ पे देखिए क्या है, टू मिथाइल, फिर उसके बाद आपने वर्ड रूट लिखा, वर्ड रूट क्या है, प्रोपेन है। तो यहाँ पे आप, तो यहाँ पे आपको ई तो लिखना नहीं है, आपने क्या ऐड कर दिया, ऑल ऐड कर दिया। या फिर आप ये भी तो कर सकते हैं, two methyl propane one ol. इससे क्या समझ में आता है, वन ऑल, इससे ये समझ में आता है कि ये जो ओ एच ऐड है ये कौन से वाले कार्बन से ऐड है, फर्स्ट वाले कार्बन से ऐड है। बस इतनी सी बातें कही गई हैं। अब इसमें कोई बहुत ज़्यादा मगजमारी नहीं करना है, बहुत ज़्यादा समझने वाली बात भी नहीं है कि आपको समझ में ना आए। और जो समझने वाली बातें हैं उसे मैंने बहुत इजी वे से बताया, तो यार I hope आपको बातें समझ में आई होंगी। तो देखिए आगे हम कुछ और अच्छे अच्छे एग्जाम्पल देखते हैं। ओके, बहुत अच्छे अच्छे एग्जाम्पल देखिए, बस आप लास्ट तक हमारे साथ बने रहिए।
ये क्या है? लास्ट वीडियो मैंने आपको बताया था ये क्या है, इसका कॉमन नेम आप बताइए। लास्ट वीडियो में इसके बारे में हमने बात की थी, कॉमन नेम। कॉमन नेम इसका आपके दिमाग में आ जाना चाहिए अभी तक। इसका कॉमन नेम क्या है? ग्लिसरॉल है। और ये कहाँ पे यूज किया जाता है? डे टू डे लाइफ में मैंने आपको बताया था, याद है आपको? ग्लिसरीन आपके जो कॉस्मेटिक चीज़ें होती हैं उसमें यूज होता है। ओके, तो यहाँ पे हमने कॉमन नेम तो बात कर ली, अब आपको बताना है आईयूपैक नेम। तो आईयूपैक नेम क्या होगा इसका? कुछ नहीं है। देखिए यहाँ पे क्या है, देखिए यहाँ पे क्या होगा, तीन कार्बन की चेन है। यहाँ पे आप देखना है, काउंटिंग कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हैं, वन टू थ्री। ओके, क्या कितने कार्बन की चेन है? थ्री। तो अगर थ्री कार्बन की चेन है तो क्या होगा? प्रोपेन होगा, है ना? क्या होगा? प्रोपेन होगा। तो आप लिख लो प्रोपेन, प्रोपेन है। और यहाँ पे ध्यान दीजिए, हर जितने कार्बन है सब पे एक OH लगा है। तो आपको यहाँ पे अभी क्या मेंशन करना है कि कौन से किस किस कार्बन पे OH लगा है। जैसा कि आप लास्ट वाली स्लाइड में इधर देखिए, सॉरी यहाँ पे लास्ट वाली स्लाइड में देखिए, यहाँ पे आपने हर जगह बताया है टू ऑल। यहाँ पे देखिए आपने बताया है वन ऑल, मतलब कि कौन से कार्बन पे, कौन से कार्बन पे OH ग्रुप ऐड है। यहाँ पे देखिए आपने ब्यूटेन टू ऑल लिखा है, तो आपने यहाँ पे क्या बताया कि कौन से कार्बन से OH ऐड है। तो यहाँ भी तो आप वही बताएंगे कि कौन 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 से कार्बन से OH ऐड है, है ना, कौन से कार्बन से Alcohol ग्रुप ऐड है। तो यहाँ पे तीन कार्बन से ऐड है तो तीनों का आप नाम लिख देंगे वन कॉमा टू कॉमा थ्री, तो ट्राई ऑल। यहाँ पे क्या होगा, propane one comma two comma three triol. अगर आपसे कोई ग्लिसरीन का आईयूपैक नेम पूछता है तब तो आप बता लोगे ना। देखिए कॉमन नेम भी पूछे जाते हैं, इस भ्रम में मत रहिएगा। ओके, अब देखिए अगर एग्जाम में आपके आता है कि ये ग्लिसरीन है, अब सपोज ग्लिसरीन की किसी से कोई रिएक्शन करानी है तो आपको रिएक्शन तो आ रही है बट यार आपको यही नहीं पता है ग्लिसरीन है क्या। तो यहाँ पे आप जो है, इसलिए मैं आपको साथ साथ में कॉमन नेम भी बताते चल रही हूँ। ग्लाइकॉल, सॉरी ग्लिसरॉल, क्या है ये? ग्लिसरॉल है। अच्छा चलिए, जैसा कि भी मेरे मुंह से गलती से ही सही ग्लाइकॉल निकल गया, तो चलिए अब ग्लाइकॉल जरा देख लेते हैं। ग्लाइकॉल, ग्लाइकॉल किसे कहते हैं देख लेते हैं। अगर ये तो रहा, चलिए ठीक है, ग्लिसरॉल अब, अब आपको पता चल गया कि ये ग्लिसरॉल है, गलती से ही सही बट मेरे मुंह से अभी निकला था ग्लाइकॉल। तो अब ग्लाइकॉल अगर आ गया एग्जाम में तब क्या करोगे आप?
तो ये रहा आपका ग्लाइकॉल, ये इसका कॉमन नेम है। क्या नाम है इसका? ग्लाइकॉल नाम है। अच्छा चलिए, आपको कॉमन नेम तो पता चल गया कि हाँ भाई क्या नाम है इसका, ग्लाइकॉल नाम है। ओके, अब सेम है आईपैक नेम। आईपैक नेम में कुछ नहीं रखा है। यहाँ पे आपने देखा था तीन कार्बन की चेन थी, तो आपने सिंपली क्या कर दिया था, प्रोपेन लगा दिया था, है ना। अब यहाँ पे क्या है, मिथ एथ, दो कार्बन की चेन है, तो आप क्या लगा दोगे, एथेन लगा दोगे। फिर उसके बाद आपको ये भी पता है अभी आपको क्या मेंशन करना है, अभी आपको ये भी तो मेंशन करना है कि कौन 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 से कार्बन से ओ एच ग्रुप ऐड है, है ना। अभी आपको ये भी मेंशन करना है, तो आप क्या करोगे, वन कॉमा टू पहले वाले कार्बन से एंड सेकेंड नंबर वाले कार्बन से ओ एच ऐड है, तो आप उसे भी मेंशन करोगे प्रॉपर तरीके से। तो आपने यहाँ पे क्या कर दिया, one comma two diol, one comma two diol. क्या कुछ इसमें है, मतलब कुछ ऐसी चीज़ें जो आपको ना समझ में आ रही हों? बहुत ही सिंपल सा है एंड होप है आप सारी बातें नोट डाउन कर रहे होंगे। देखिए मैं आपकी बुक से एक क्वेश्चन अच्छा सा लेती हूँ। देखिए C two H five C H two, ये क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा है, ध्यान दीजिएगा। देखिए जैसे जैसे मैं लिखते जा रही हूँ आप सारी बातें दिमाग में ऐसे घुमाते रहिए कि हाँ कहाँ से क्या कैसे करना है, कौन साइड चेन हो सकता है यहाँ पे, कौन वर्ड रूट हो सकता है, है ना, और क्या लगाना है, एन लगाना है, इन लगाना है, है ना, सारी चीज़ें आपके दिमाग में आनी चाहिए। और क्या है, सी एच थ्री है। तो अब देखिए यहाँ पे कहाँ से आप काउंटिंग शुरू करेंगे, कहाँ से क्या, है ना। तो देखिए आप जो है ये भी देखते हैं कि ये जो वर्ड रूट वाली चेन है, जो रूट चेन है, ये जो है सबसे लॉन्गेस्ट होनी चाहिए। ये भी आपको ये भी केयर करना है, आपको ये भी ध्यान देना है। तो देखिए करके देखते हैं कुछ, क्या आप काउंटिंग यहाँ से शुरू करेंगे, वन टू थ्री, दो कार्बन यहाँ, फोर फाइव इधर से, तो चलिए ठीक है पांच कार्बन की चेन बन रही है। अब हम कहीं और से स्टार्ट करके देख देख लेते हैं, one two three four five six, मतलब दो कार्बन है यहाँ पे, तो चलिए ठीक है यहाँ पे सिक्स सिक्स कार्बन की चेन है, और उसके पहले पांच कार्बन की चेन मिल रही थी, है ना, जब हम यहाँ से काउंटिंग स्टार्ट कर रहे थे। तो ठीक है, इसे फिर अगर इस कार्बन, ये कार्बन की चेन जो है वर्ड रूट नहीं होती है तो उसे हटा दीजिए। तो यहाँ पे आपको अब ये भी देखना है कि अब जो है आपको साइड चेन भी देखने के लिए मिल रही है, साइड चेन देखने के लिए मिल रही है, है ना, साइड चेन, ये साइड चेन ही तो है, है ना। अगर वर्ड रूट में नहीं आ रही है, जो ये इसकी चेन बन रही है, जो इसकी मेन चेन ये बन रही है, क्या ये इसमें आ रहा है ये वाला कार्बन? अगर इस चेन में ये कार्बन नहीं आ रहा है तो साइड चेन में आता है? जी बिल्कुल। तो आपको फर्स्ट ऑफ ऑल क्या मेंशन करना है, साइड चेन ही तो मेंशन करना है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे ध्यान देंगे इस वाले कार्बन पे, ये कार्बन किस कार्बन से ऐड है, जो वर्ल्ड रूट वाले जो ये चेन है लंबी सी आपके पास, इसमें से किस कार्बन से ये साइड चेन ऐड है, देख पा रहे हैं आप? तो यहाँ पे तीसरे कार्बन से ऐड है, है ना। तो क्या लिखेंगे आप, थ्री मेथिल, क्या लिखेंगे आप, थ्री मेथिल। फिर उसके बाद वर्ड रूट क्या है, वर्ड रूट क्या है, हेक्सेन है ना, meth eth prop but pent hex, छः कार्बन की चेन है, तो क्या आ रहा है, हेक्सेन आ रहा है। अब हेक्सेन हो गया तो ठीक है। अब आपको क्या मेंशन करना है, ऑल मेंशन करना है, है ना। तो अब आपको ये भी तो बताना है कि कौन से कार्बन से ओ एच ऐड है, कौन से कार्बन से ओ एच ऐड है, तीसरे कार्बन से, थ्री ऑल, बस बात खत्म। Three methyl hexanol, it's your IUPAC name. ये इसका common name three methyl three hexanol, क्या three methyl three hexanol, three methyl three hexanol का ये क्या है, IUPAC name. Three methyl three hexanol का आईयूपैक नेम क्या है, three methyl hexane three ol, ये क्या है, इसका आईयूपैक नेम है, है ना। आ गया इतना समझ में? तो ये तो रहा अगर एलिफेटिक Alcohol. अभी तक आपने जितना देखा, अभी तक आपने जितना देखा ये सब क्या रहा अभी तक, एलिफेटिक Alcohol. आपको पता है ना एलिफेटिक Alcohol क्या होता है, याद आ जाना चाहिए अभी तक तो। एलिफेटिक Alcohol वही जिसमें कार्बन की चेन स्ट्रेट हो, कार्बन चेन जिसमें स्ट्रेट हो, है ना। अभी तक जितना आपने पढ़ा, क्या कार्बन की चेन साइक्लिक थी? नहीं। तो अभी हम क्या देखते हैं, aromatic alcohol, cyclic alcohol, this is cyclic alcohol. तो देखते हैं साइक्लिक Alcohol, सब कार्बन कार्बन ही है, यहाँ पे जितने लगे हैं ये सब क्या है, कार्बन है। तो यहाँ पे किसी एक कार्बन से मैंने क्या ऐड कर दिया, ओ एच ऐड कर दिया। तो ये क्या है, साइक्लोहेक्सानॉल। ये क्या है, साइक्लोहेक्सानॉल, नाम लिख लीजिए आप। और वहीं पे अगर हम पेंटेन कर देते हैं और यहाँ पे ऐड कर देते हैं एक ओ एच, तो ये क्या है, साइक्लोपेंटानॉल। लिख लीजिए, नाम बहुत सिंपल सिंपल से हैं।
अब सपोज ये तो चलिए ठीक है, क्या था, साइक्लोपेंटानॉल, ये क्या था, साइक्लोपेंटानॉल। अब इसी में हम क्या कर देते हैं, एक साइड चेन ऐड कर देते हैं। क्या ऐड कर देते हैं, एक साइड चेन। अब क्या होगा, ये तो क्या था, साइक्लोपेंटानॉल। तो अब जो है आप काउंटिंग किस कार्बन से करेंगे, जिस पे ओ एच ऐड होगा, आपको हमेशा से पता है। तो ये क्या होगा, ये वाला कार्बन क्या होगा, फर्स्ट, ये वाला कार्बन क्या होगा, फर्स्ट, देन यहाँ सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ। अगर आप ऐसे कर लोगे फोर्थ, ये फिफ्थ कार्बन। ओके, मैंने पूरा लिख दिया। तो देखिए अब जो है साइड चेन किस कार्बन से ऐड है, सेकंड कार्बन से। तो आप क्या कर दोगे, टू मेथिल साइक्लोपेंटानॉल, है ना। तो देखिए अभी तक जो है हमने किसका आईयूपैक नेम देखा, IUPAC and common name alcohol का। तो यार मैं होप करती हूँ आपको Alcohol का IUPAC name and common name आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। और अगर और अगर यार नहीं समझ में आया तो पहली बात तो मुझे नहीं लगता है, ऐसा नहीं लगता। अगर आपने फुल कंसंट्रेशन के साथ आप जो है आप पढ़े होंगे, अगर आपने मेरे साथ फुल कंसंट्रेशन के साथ पढ़ाई की है तो ऐसा तो हो ही नहीं सकता है कि आपको समझ में ना आया हो। ओके, मुझे नहीं लगता, मुझे यकीन नहीं होता कि अगर आप, आप यहाँ पे मेरे साथ फुल कंसंट्रेशन के साथ बैठे थे, पूरे फोकस के साथ यहाँ पे पढ़ाई करने बैठे थे तो आपको समझ में नहीं आया। और यार अगर नहीं समझ में आया तो उसका रीज़न मैं आपको बता दूं कि आपका फोकस कहीं और था, आप जो है पूरे फोकस के साथ नहीं बैठे थे पढ़ने। ओके, आप, आपका ध्यान कहीं और था, आप कुछ और कर रहे थे। इट मीन्स यही है, अगर आपको नहीं समझ में आया तो इसका मतलब यही है। ओके, तो अभी हम क्या देखते हैं, Phenol, Phenol का IUPAC and common name, common name and IUPAC name of some phenols. क्या देखते हैं अभी हम, common and IUPAC name of some phenol. Okay, हाँ तो देखिए ठीक है, common and IUPAC name of some phenol. तो आपको पता है Phenol क्या है, एक आपको पता है हम एक बेंजीन हो, उस बेंजीन में क्या ऐड हो, उस बेंजीन में एक OH ऐड हो, बस बात खत्म। ये क्या है, इस बेंजीन में क्या ऐड हो, एक OH ऐड हो, ये क्या है, ये Phenol है। और इसका common name and IUPAC name भी क्या है, Phenol ही है। तो ध्यान रखिएगा, इसको भूलिएगा नहीं, कॉमन एंड आईयूपैक नेम दोनों Phenol है। ओके, क्या है यहाँ पे, एक बेंजीन है, साइक्लिक स्ट्रक्चर है, उसमें क्या ऐड हो, एक OH ऐड हो, एक छः कार्बन की चेन हो और वो कैसी हो, एरोमेटिक हो, साइक्लिक हो, उसमें क्या ऐड हो, एक कार्बन से OH ऐड हो, वो क्या होता है, Phenol होता है। बस इतनी सी बात है। तो देखिए अगर हम इसी Phenol में क्या ऐड कर दें, देखिए बहुत फोकस के साथ बैठिएगा, बहुत ध्यान के साथ बैठिएगा।
चलिए ये तो रहा आपका फर्स्ट कार्बन जहाँ से ओ एच ऐड है। अब यहाँ पे हम क्या कर देते हैं, एक साइड चेन ऐड कर देते हैं। क्या ऐड कर देते हैं, एक साइड चेन। तो क्या होगा, आपको पता है ये कौन सी पोजीशन है, ऑर्थो मेटा एंड पैरा। क्या है ये दोनों पोजीशन इसके रिस्पेक्ट में, इस ओ एच के रिस्पेक्ट में ये दोनों पोजीशन क्या है, ध्यान दीजिए। ये क्या है, ये है ऑर्थो एंड ये क्या है पैरा, और ये क्या है, ये मेटा है। तो देखिए इसका नाम जो है बहुत ध्यान से देखिएगा आप, कॉमन नेम की बात कर रही हूँ मैं, कॉमन नेम, बिकॉज ऑफ यहाँ पे जो है कॉमन नेम भी बहुत ज़्यादा ही महत्वपूर्ण है, कॉमन नेम भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो यार उसी हिसाब से आप देखिएगा। ओके, देखिए जो चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती हैं मैं उन्हें साथ-साथ में बताती चलती हूँ, तो जिससे आपको बाद में शिकायत का मौका ना मिल पाए कि यार आपने तो बताया ही नहीं कि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, तो देखिए यहाँ पे क्या है, ये कौन सी पोजीशन है, ऑर्थो पोजीशन है। तो आपको पता है कि यहाँ पे जो साइड चेन निकली है इसे भी मेंशन करना उतना ही ज़रूरी है। जो साइड चेन ऐड है यहाँ पे उसे भी मेंशन करना है, फिर चाहे वो आईपैक नेम हो चाहे कॉमन नेम हो, हमें साइड चेन को मेंशन करना है तो करना है। तो कौन सी पोजीशन पे और कौन सी पोजीशन पे साइड चेन लगी है, ऑर्थो। तो यहाँ पे साइड चेन पे क्या है, और तो इसे हम क्या नाम देंगे, ऑर्थोक्रिसॉल। क्या नाम है इसका, ऑर्थोक्रिसॉल, ये कॉमन नेम है। और अगर वहीं पे हम आईपैक नेम की बात कर लें तो यार आईपैक नेम तो आपको समझ में आ रहा होगा, बहुत सिंपल सा है आईपैक नेम। देखिए क्या है आपके पास, क्या है, टू मिथाइल, टू मिथाइल क्या है, यही जो साइड चेन ऐड है, और कहाँ से ऐड है, ये रहा आपका फर्स्ट कार्बन, ये रहा सेकंड कार्बन, ये रहा थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ हो गया। ओके, तो टू मिथाइल फिनॉल, छः कार्बन है ना, और कैसा स्ट्रक्चर है, रिंग है, तो आपको क्या है, ओ एच भी लगा है, तो क्या हो गया, फिनॉल, बस बात खत्म। तो चलिए ये तो रहा ऑर्थोक्रिसॉल। और उसके बाद हम क्या करते हैं, ये जो सी एच थ्री हमने ऐड किया, ये जो सी एच थ्री ऐड किया, हम इसको यहाँ के बजाय यहाँ पे कर देते हैं। अब इसका नाम बताइए आप, अब इसका नाम बताइए कौन सी पोजीशन पे आ गया है, मेटाक्रिसॉल हो गया इसका नाम। इसका नाम क्या हो गया, मेटाक्रिसॉल, है ना। सॉरी, मैंने यहाँ पे ये जो है मेटा पोजीशन है और ये पैरा पोजीशन है, ध्यान रखिएगा। मैं फिर से वापस से बोल दे रही हूँ, थोड़ी सी मिस्टेक हो गई। ये मेटा पोजीशन है, ये मेटा पोजीशन है एंड ये पैरा पोजीशन है। ये ऑर्थो पोजीशन, ये मेटा पोजीशन एंड ये पैरा पोजीशन। इसका नाम क्या है, मेटाक्रिसॉल है, ध्यान दीजिएगा, मेटाक्रिसॉल। ओके, क्या नाम है इसका, मेटाक्रिसॉल। कंफ्यूज मत होइएगा, कंफ्यूज मत होइएगा, थोड़ी सी मिस्टेक हुई थी मुझसे।
इतना तो चलता है यार। देखिए यहाँ पे ये दोनों पोजीशन क्या है, ऑर्थो है। और फिर उसके बाद यहाँ पे ये दोनों जो पोजीशन दिख रही है आपको, ये कौन सी पोजीशन है, मेटा पोजीशन है। आ रहा है समझ में? ये पोजीशन कौन सी है, मेटा पोजीशन है। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे क्या दिख रहा है, पैरा पोजीशन दिख रही है, पैरा पोजीशन आ गया समझ में। और इसका कॉमन नेम की अगर हम बात कर लें, कॉमन नेम, तो ये क्या नाम है इसका, मेटाक्रिसॉल। यहाँ पे जब इस कार्बन पे लगा था ऑर्थो वाले पोजीशन पे, तो नाम क्या था, कॉमन नेम ऑर्थोक्रिसॉल। अब अगर हम इसके आईयूपैक नेम की बात करें तो आईयूपैक नेम तो भाई बड़ा सिंपल है, कुछ नहीं है। यहाँ पे टू मेथाइल Phenol था, यहाँ पे थ्री मेथिल Phenol हो जाएगा, बस बात खत्म, थ्री मेथिल Phenol. आ रही है बातें समझ में? ऐसी तो कुछ बात ही नहीं है जो समझ में ना आए। ओके, तो अब देखिए यहाँ पे जो आपने, यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिए। अब यहाँ पे जो मैंने ये, इसको मैं हटा देती हूँ, मेटा पोजीशन से हटा के अगर मैं पैरा पोजीशन पे यहाँ पे ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा, अगर मैं यहाँ पे ध्यान दीजिए पैरा पोजीशन पे सी एच थ्री ऐड कर दूँ तो ध्यान दीजिए, मैं यहाँ पे जो भीड़ हो रखी है मैं उसे साफ कर देती हूँ। अब यहाँ पे आपको तो पता है कि मेटा पोजीशन कौन सी है, पैरा पोजीशन कौन सी है और ऑर्थो पोजीशन। ये है ऑर्थो पोजीशन, ये है मेटा पोजीशन। अब पैरा पोजीशन पे एक ऐड है साइड चेन। पैरा पोजीशन पे क्या है, एक साइड चेन ऐड है, दिख रही है आपको पैरा पोजीशन पे साइड चेन, ये है साइड चेन जो कि कहाँ पे ऐड है, पैरा पोजीशन पे। तो अब इसका कॉमन नेम बताइए पहले, कॉमन नेम क्या है, कॉमन नेम क्या है, सारी बातें नोट करिएगा, सारी बातें जितनी बातें मैंने अभी तक आपको बताई हैं, क्योंकि यार सारी बातें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उसी पॉइंट ऑफ व्यू से आप देखिए और उसी हिसाब से आप अपनी नोटबुक में नोट डाउन करिए। ओके, तो यार इसीलिए मैं आपको यार हमेशा बोल देती हूँ कि स्टार्टिंग में ही, स्टार्टिंग में ही मैं आपसे हमेशा बोल देती हूँ कि यार कॉपी पेन लेके ज़रूर बैठा करिए। जब भी आप मेरे साथ पढ़ने बैठिए तब आप मेरे साथ कॉपी पेन ज़रूर लेके बैठिए, क्योंकि ऐसी बातें होती हैं जो नोट डाउन करना पड़ सकता है। ओके, तो यहाँ पे अगर मेथिल चेन कहाँ पे ऐड है, साइड चेन कहाँ पे ऐड है, पैरा पोजीशन पे, तो आपका ये जो क्रिसॉल है, ये जो क्रिसॉल है कौन सा होगा, पैराक्रिसॉल है ना, ये पैराक्रिसॉल है। अगर वहीं पे आईयूपैक नेम की बात करें इसके, तो आईयूपैक नेम भी सिंपल है, आपको पता है अभी तक कौन सी पोजीशन पे था, थर्ड पोजीशन पे। साइड चेन कहाँ पे थी, थर्ड पोजीशन पे, अब कहाँ गई, फोर्थ पोजीशन पे। तो इसका आईयूपैक नेम क्या लिख देंगे, फोर मेथिल Phenol, बस अब और कुछ है ही नहीं इसमें, फोर मेथिल Phenol. इसका यहाँ पे जो प्रेजेंट टाइम में ये स्ट्रक्चर यहाँ पे बना, इसका नाम क्या है, फोर मेथिल Phenol. तो यार I hope आप क्रिस्टल क्लियर होंगे, सारी बातें आपको समझ में आई होंगी। ओके, उम्मीद करती हूँ आपको सारी बातें समझ में आई होंगी। अभी हम क्या देखते हैं कि अगर इसी Phenol पे दो OH ग्रुप ऐड हो जाते हैं तो क्या होगा। देखिए ध्यान दीजिए थोड़ा सा, ये बेंजीन है, अब इसी पे क्या होता है, दो OH ग्रुप हो जाते हैं ऐड। अब इसका नाम बताइए आप, इसका कॉमन नेम। चलिए हम कॉमन नेम की बात कर लें यार, कॉमन नेम इसका बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसका इसके आईपैक नेम से ज़्यादा ना इसका कॉमन नेम इंपॉर्टेंट है। तो इसे जो है आप बहुत ज़्यादा अच्छे से ध्यान से लिखिए। इसका नाम क्या है, कैटेकॉल। कैटेकॉल, कैटेकॉल का आपने नाम सुना होगा, है ना, कैटेकॉल का नाम तो आपने सुना ही होगा। अब इसका आयुपैक नेम, आयुपैक नेम खास इंपॉर्टेंट नहीं है, बट आप जानते रहिए आयुपैक नेम क्या है इसका, कैटेकॉल का। कैटेकॉल का आयुपैक नेम देखिए यहाँ पे क्या है, बेंजीन है आपके पास, है ना, बेंजीन है, बेंजीन है। तो देखिए कौन कौन से कार्बन पे OH ग्रुप ऐड है, one two three four five six। चाहे आप इसे वन कर लें, इसे टू कर लें, बात एक ही होनी है। तो यहाँ पे आप लिख लीजिए वन कॉमा टू डाई ऑल। और सेम ऐसे ही अगर हम ध्यान दीजिएगा, अगर हम यही OH ग्रुप उठा के थोड़ा सा यहाँ पे कर देते हैं तो इसका कॉमन नेम देखिए यहाँ पे जितना मैं कॉमन नेम बता रही हूँ ना बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसका कॉमन नेम। तो इसका कॉमन नेम क्या है, रिसोर्सिनॉल लिख लीजिए, कॉमन नेम लिख लीजिए। आईपैक नेम, आईपैक नेम उम्मीद है आपको जो है पहले से ही आ रहा होगा, समझ में आ रहा होगा। बेंजीन है आपके पास, बेंजीन है तो मेंशन करिए बेंजीन, है ना। फिर उसके बाद कौन कौन से कार्बन पे OH ग्रुप ऐड है, फर्स्ट एंड थर्ड, आप कहीं से भी काउंटिंग कर लीजिए। चलिए मैं यहाँ से करती हूँ, one two three, first and third triol, यही तो होगा ना, ट्राईऑल सॉरी डाईऑल, क्योंकि डाईऑल क्यों होगा, डाईऑल क्यों होगा, डाईऑल क्यों होगा बताइए ज़रा, क्योंकि दो OH ग्रुप ऐड है, है ना। अब वहीं पे हम देखते हैं ये OH तो चलिए अपनी उसी पोजीशन पे, इसे हम थोड़ा सा, तो अब इसका कॉमन नेम, कॉमन नेम मैं इसलिए पहले बता दे रही हूँ because of ये बहुत ज़्यादा ही इम्पोर्टेंट है। इसका कॉमन नेम क्या है, क्विनॉल। क्विनॉल ये नाम आपने सुना होगा, ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं और क्विनॉल ना सुना हो, है ना। तो देखिए अगर इसका आईपैक नेम की बात करें तो सिंपल यहाँ पे भी आपके पास बेंजीन है, आपने बेंजीन को मेंशन कर दिया, फिर उसके बाद first and fourth, one two three four, fourth number वाले कार्बन पे क्या है, ऑक्सीजन ऐड है, तो यहाँ पे दो ही ऑक्सीजन है, तो आप क्या कर देंगे, डाईऑल। बस बात होती है यहाँ पे ख़त्म। ओके, यहाँ पे ये बात ख़त्म हुई। आपने IUPAC name and common name किसका पढ़ लिया, Phenol का। आपने Phenol का आईयूपैक एंड कॉमन नेम पढ़ लिया। तो यार मैं उम्मीद करती हूँ जैसे आपने Alcohol का कॉमन एंड आईयूपैक नेम पढ़ा आपको समझ में आया, उम्मीद है आपको Phenol भी समझ में आया होगा। ओके, अब हम क्या देखते हैं, IUPAC name of some ether. Ether के आईयूपैक एंड कॉमन नेम देख, कॉमन एंड आईयूपैक, यहाँ पे हम common and IUPAC name of some ether देखते हैं। आपको जैसा कि स्क्रीन पे देखने के लिए मिल रहा है, किसका कॉमन नेम, ईथर का। तो यार फुल कंसंट्रेशन के साथ बैठिए, मैं वापस से आपको बोल रही हूँ, बस थोड़ी देर आप हमारे साथ और बने रहिए। ओके, तो देखिए आपको पता है कि ये जो ईथर है इसे हमने कितने पार्ट में डिवाइड किया था, टू पार्ट में। कौन कौन सा, एक सिमेट्रिकल, एक symmetrical and second one unsymmetrical. Symmetrical and unsymmetrical part में, दो पार्ट में हमने इसे डिवाइड किया था। अब यार सिमेट्रिकल मीन्स आपको पता है कि एक ऑक्सीजन होता है, उसमें से एक साइड एल्किल ग्रुप, दूसरे साइड भी एल्किल ग्रुप, तो ये जो एल्किल ग्रुप हो ये बैलेंस होना चाहिए, दोनों साइड पे बैलेंस होना चाहिए, है ना। तो इसी को हम क्या बोलते हैं, सिमेट्रिकल एल्कीन। क्या सिमेट्रिक, सॉरी सिमेट्रिकल ईथर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, symmetrical ether. First of all हम क्या पढ़ेंगे, सिमेट्रिकल देन अनसिमेट्रिकल। ओके, हम क्या पहले पढ़ेंगे सिमेट्रिकल, फिर उसके बाद क्या पढ़ेंगे अनसिमेट्रिकल। तो यहाँ पे अगर हम इसके कॉमन नेम की बात करें, यहाँ पे ये इसका हम फॉर्मूला अगर देखें तो यहाँ पे क्या है, देखिए दो एल्किल है, दो एल्किल ऐड है, तो हम क्या कर देंगे, डाई एल्किल, कॉमन नेम की बात कर रही हूँ, डाई एल्किल ईथर। ओके, और वहीं पे ये तो रहा इसका कॉमन नेम, ये इसका कॉमन नेम क्या हो जाएगा, दो एल्किल ग्रुप ऐड है, है ना, डाई एल्किल ईथर, ये रहा इसका कॉमन नेम। अगर हम वहीं पे इसके आईयूपैक नेम की बात करें तो ध्यान रखिएगा एल्कॉक्सी लग जाएगा इसमें, एल्कॉक्सी एल्केन। एक के, एक एल्केन के लिए आपने क्या लगाया, देखिए यहाँ पे जो है एक साइड एल्केन के लिए क्या लगा है, ऑक्सी ऐड हुआ है, दूसरी साइड के लिए क्या ऐड हुआ है, एन ऐड हुआ है। तो अब यहाँ पे तो अब आपको लग रहा होगा कि भाई ये तो सिमेट्रिकल था, तो हमने किसी भी एल्केन में ऑक्सी ऐड कर दिया एंड किसी में भी एन ऐड कर दिया। ये तो समझ में आ रहा है, किसी में भी हमने ऑक्सी ऐड कर दिया एंड किसी में भी एन ऐड कर दिया, बट बात वहाँ पे फंसेगी जब अनसिमेट्रिकल एल्कीन होगा, है ना।
सपोज यहाँ पे अगर कुछ ऐसा दिया गया है C H three C two H five, तो बात यहाँ पे फंसती है ये कि हम किसमें एन ऐड करेंगे और किसमें ऑक्सी ऐड करेंगे, है ना। तो हाँ, तो बने रहिए हमारे साथ। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें क्या पढ़ना है, symmetrical alkene, sorry symmetrical ether. क्या पढ़ना है सबसे पहले, symmetrical ether, then unsymmetrical ether. Okay, तो पहले आप स्टेप टू स्टेप चलिए, स्टेप टू स्टेप चलिए। मैं हमेशा बोलती हूँ स्टेप टू स्टेप चलिए, चीज़ें क्लियर रहेंगी, है ना। तो देखिए यहाँ पे क्या है, सिमेट्रिकल है, दोनों साइड बैलेंस है, तो इसका क्या होगा, यहाँ पे क्या ऐड है, दोनों साइड मेथिल ऐड है, तो आप क्या कर दोगे, कॉमन नेम मैं बता रही हूँ वरना कंफ्यूज हो जाओ। क्या ऐड कर दोगे आप, डाई मेथिल ईथर। दो एल्कीन है, सॉरी दो मेथिल है, तो क्या कर दोगे, डाई मेथिल ईथर। अब अगर हम वहीं पे कॉमन नेम की बात करें तो मेथ है, एक स, एक में आप ऑक्सी ऐड कर देंगे एंड सेकंड वन में एन ऐड कर देंगे। ये तो रहा इसका आईयूपैक नेम, ये क्या हो गया इसका आईयूपैक नेम हो गया, मिथॉक्सी मेथेन, है ना। ये तो रहा इसका आईयूपैक नेम। तो चलिए इसे थोड़ा सा हम और टिपिकल करके देखते हैं, सी टू एच फाइव, और इधर पे भी हमें अभी सिमेट्रिकल एल्कीन पढ़ रहे हैं तो हमें दोनों साइड बराबर रखना है, दोनों साइड बैलेंस रखना है। तो यहाँ पे मेथ था, यहाँ पे जो है क्या हो जाएगा, एथ हो जाएगा। अभी आपने एक एल्कीन थी तो मेथ किया आपने, यहाँ पे क्या हो जाएगा, इथॉक्सी एथेन हो जाएगा, बस बात खत्म, इथॉक्सी एथेन। और सेम वही इसके कॉमन नेम में भी रहेगा, डाई एथिल ईथर हो जाएगा। जैसे यहाँ पे डाई मेथिल ईथर है वैसे यहाँ पे क्या हो जाएगा, डाई मेथिल ईथर, बस बात खत्म। लेकिन अब बात आती है अनसिमेट्रिकल एल्कीन की। अब जब अनसिमेट्रिकल एल्कीन आप पढ़ते हैं, लिख लीजिए, सॉरी एल्कीन नहीं, ether, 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 unsymmetrical ether की जब बात आती है, अनसिमेट्रिकल ईथर, ओके, पता नहीं क्यों मेरी जुबान पे एल्कीन एल्कीन रट के लग गया है। तो देखिए जब बात आती है ईथर की, अनसिमेट्रिकल ईथर की, तो एक साइड तो हमने क्या ऐड कर दिया सी एच थ्री, और इधर पे क्या ऐड कर दिया सी टू एच फाइव। अब बताइए सी टू एच फाइव, तो हमें ऑक्सी किधर ऐड करना है और एन किधर ऐड करना है। तो ऑक्सी आप उस साइड ऐड करेंगे जहाँ पे कार्बन नंबर कम हो, जो चेन सबसे छोटी हो, जिधर कार्बन नंबर कम हो उधर क्या ऐड करेंगे आप, ऑक्सी ऐड कर देंगे। देखिए यहाँ से आप समझिए, मिथॉक्सी यहाँ पे मेथ है, फिर उसके बाद आप क्या ऐड कर देंगे, इथेन ऐड कर देंगे, मिथॉक्सी इथेन। क्या ऐड कर देंगे, मिथॉक्सी इथेन। बस इसमें इतना ही है और कुछ नहीं है। और अगर हम वहीं पे इसके कॉमन नेम की बात कर लें तो क्या है, कॉमन नेम तो वही है, इथाइल मिथाइल ईथर। क्या है, इथाइल मिथाइल ईथर। सबसे पहले आपने क्या लिखा, जो सबसे छोटा है, फिर उसके बाद उससे बड़ा, बस यही इतना है। और भी एग्जाम्पल हम ले लें, चलिए चलिए अच्छा आपके बुक से एक क्वेश्चन लेते हैं। आपकी बुक में कुछ ऐसा क्वेश्चन दिया गया है। अब बात फंसती है कि यहाँ पे तो भाई साइड चेन भी है, यहाँ पे एक साइड चेन भी प्रेजेंट है, तो ये साइड चेन में नहीं काउंट होता है, ध्यान रखिएगा, ये साइड चेन में काउंट नहीं होता है। तो आपको पता है कि आपको ऑक्सी किधर ऐड करना है, जहाँ पे कार्बन नंबर कम हो। तो यहाँ पे क्या है, एथ है, इथॉक्सी, फिर उसके बाद यहाँ पे तीन कार्बन की चेन है, तो आप इसे सिंपली प्रोपेन कर देंगे। ओके, इथॉक्सी प्रोपेन। चलिए अच्छा कुछ कुछ एग्जाम्पल और लेते हैं। यहाँ पे सपोज सी सिक्स एच फाइव और सी एच थ्री। अब इसका common name and IUPAC name दोनों बताइए आप। चलिए अच्छा इसका कॉमन एंड आईयूपैक नेम दोनों आप जो है कमेंट बॉक्स में आंसर करिए। तो फ्रेंड्स अभी तक आपने क्या देख लिया है, Alcohol का common and IUPAC name, phenol का common and IUPAC name, ether का कॉमन एंड आईयूपैक नेम। इतनी चीज़ें यहाँ पे आपने मेरे साथ सीखी। ओके, और इसके लास्ट वाले वीडियो में, लास्ट लास्ट वाले वीडियो मतलब फर्स्ट पार्ट में हमने क्या पढ़ा है, classification, classification of ether, classification of alcohol, classification of phenol. Alcohol, phenol and ether का क्लासिफिकेशन हमने लास्ट वीडियो में पढ़ लिया है और यहाँ पे इस वीडियो में हमने Alcohol, Phenol एंड ईथर का Nomenclature कर लिया। ओके, तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ आपको सारी बातें समझ में आई होंगी। तो यार अगर आपको समझ में आया तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा है। और हाँ, यहाँ पे ये जो क्वेश्चन दिया गया इसका आंसर आप ज़रूर करिएगा, आंसर ज़रूर करिएगा, वरना समझते हो क्या होगा, आप खुद से चीटिंग करोगे। तो यार इसका आंसर ज़रूर करिए और हमें कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा है। तो friends bye bye. If you want to more videos so friends like and subscribe M dot M education YouTube channel and thank you, thank you for watching this video. Bye bye.